Hello my dear friends, welcome in super coaching classes. तो आज मैं आप लोगों के फिर इंग्लिश क्लासेस प्रोवाइड्स करने जा रहा हूँ। जो ये क्लासेस आप लोगों के लिए क्या होगा, कंपलसरी अर्थात मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। रीजंस क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट होने का यह क्लासेस मेरे प्यारे, क्योंकि आज मैं कुछ वर्ड्स पे ऐसी चीज़ें आपको दूंगा जिस पे आप प्रैक्टिस करेंगे और जब प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे तो आप उसके साथ साथ आप इंग्लिश बोलना भी क्या हो जाएंगे, सीख जाएंगे। क्योंकि हमारी इंग्लिश क्या है, it's a language all my dears. When you start और practice that times now you can learn English, you can speak English. जब आप प्रैक्टिस करोगे तभी आप सीखोगे और तभी आप बोलोगे, तभी आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप कभी नहीं कर सकते। चलिए आज वो वर्ड्स हमारा क्या है, आज हम किन वर्ड्सों पर बात करने वाले हैं मेरे प्यारे। तो आज हम लोग दो वर्ड्स पे बात करेंगे। एक तो सबसे पहला बात करेंगे मेरे प्यारे वुड लाइक टू पर। पहला हम लोग बात करेंगे वुड लाइक टू पर और दूसरा हम लोग बात करेंगे ओनली लाइक टू पर, ठीक है ना। ओनली लाइक टू पर और वुड लाइक टू पर। वुड लाइक टू किस में यूज होगा, किस टेंस में चला जाएगा माय डियर्स, याद रखिएगा यह फ्यूचर टेंस में भाग जाएगा और यह किस में जाएगा तो ये आपका प्रेजेंट टेंस में ही रहेगा, याद रखिएगा। बस यही चीज़ है कि हम लाइक टू का प्रेजेंट टेंस में करेंगे, वुड लाइक टू का किस में करेंगे, फ्यूचर टेंस में करेंगे। और इसकी आइडेंटिफिकेशंस क्या होती है, वुड लाइक टू का मतलब तो इसके अर्थ निकल जाएगा, या तो आप कहेंगे चाहूँगा, चाहेगी, चाहेंगे आदि शब्द आएगी, आएगा तो हम पहचान जाएंगे। तो या तो हम क्या करेंगे, पसंद करेगा, पसंद करेगा, करेगी, करेंगे आदि शब्द आएंगे। तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि सर ये सेंटेंसेस हमारा किसका होगा, इन सेंटेंसेस में हम यूज कर सकते हैं क्या, वुड लाइक टू का, ठीक है ना। तो यानी हम क्या लाइक टू का कहाँ करेंगे, इसका डायरेक्टली मीनिंग निकलेगी मेरे प्यारे, पसंद है या पसंद करता हूँ, करती है, करते हैं, करता है, ठीक है ना। इस तरीके से हम क्या करेंगे, बता सकते हैं कि ये तो इसकी आइडेंटिफिकेशन सर, कि अगर आपसे कोई पूछे sir how can you identify sir it's a sentences of, in this sentences now you can use of the would like to and like to, तो आप डायरेक्टली बता सकते हैं। किसी भी हिंदी सेंटेंस को आप देखेंगे तो उसमें अगर इस प्रकार के वर्ड हमारे आ रहे हैं that times now you can use of would like to and like to, ठीक। तो इस प्रकार के सेंटेंस में आप यूज कर सकते हैं like to and would like to का, ठीक है ना। तो चलिए तो इसका हम लोग स्ट्रक्चर्स देख लेते हैं मेरे प्यारे। इसका स्ट्रक्चर्स क्या होगा, इसका रूल क्या होगा माय डियर, सबसे पहले तो बात यही रखती है, इसका रूल है क्या। आपको वर्ब याद रखना, अगर दोनों के साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का ही करेंगे। वर्ब में क्या हो जाएगा, जैसे आपको पढ़ना पसंद है, लिखना पसंद है, खाना पसंद है, क्या चीज़ करना पसंद है भाई, जो चीज़ करना है आपको पसंद है तो हम उसी के ऊपर बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए तो इसका क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे मेरे प्यारे, सब्जेक्ट की इंग्लिश लिखी जाएगी। इसके तुरंत बाद आप लगा दीजिएगा, अगर सेंटेंस आपका फ्यूचर के आ रहा है तो वुड लाइक टू लगा दीजिएगा, अगर पसंद, अ, प्रेजेंट के आ रहा है तो केवल लाइक टू का यूज कर देंगे आप, ठीक।
इसके तुरंत बाद आपका क्या हो जाएगा, वर्ब का पहला रूप हो जाएगा। इसके बाद बचा आपका ऑब्जेक्ट एंड अदर वर्ड्स हो जाएगा my dear, ठीक है ना। ये स्ट्रक्चर्स आपका कंप्लीट हो गया और इसी स्ट्रक्चर्स के द्वारा हमें क्या करना है, प्रैक्टिस करना है बहुत सारे सेंटेंस का। जितना हो सके, जितना आपके पास वर्ब है उतना से ज़्यादा से ज़्यादा उतना आप प्रैक्टिस करेंगे, सच में आप अपने इंग्लिश को बहुत ही कम समय में इम्प्रूव कर सकते हो, भी किस फील्ड में, स्पीकिंग फील्ड में, ठीक है ना। आपको सेंटेंस के लिए भी लाभदायक है और स्पीकिंग फील्ड में ये तो इतना ज़्यादा मदद करेगा जितना आप सोच नहीं सकते हैं, ठीक है ना गाइस। तो, तो आइए हम लोग एक दो एग्जाम्पल, बहुत ज़्यादा नहीं, केवल एक दो एग्जाम्पल देखेंगे, उसके बाद प्रैक्टिस करेंगे। जैसे मैंने बोला कि मैं पढ़ना पसंद करूँगा, मैं पढ़ना, मैं पढ़ना पसंद करूँगा। अब जैसे मैंने बोल दिया कि मैं पढ़ना पसंद करूँगा, इसको अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे भाई? मैं पढ़ना पसंद करूँगा अंग्रेजी में कैसे बोलूँगा, तो हो जाएगा आई, देखो अगर करूँगा आ रहा पसंद करूँगा फ्यूचर का, सीधी बात है, आई वुड लाइक टू, क्या हो जाएगा, आई वुड लाइक टू, क्या हो जाएगा, read, I would like to read हो जाएगा कि मैं पढ़ना पसंद करूँगा, ठीक। आ गया कि नहीं आ गया? इसी तरीके से आप यहाँ पर केवल बदल सकते हैं, जैसे मैं खेलना पसंद करूँगा, I would like to play, मैं हॉकी खेलना पसंद करूँगा, I would like to play hockey, मैं लिखना पसंद करूँगा, मैं एक पत्र लिखना पसंद करूँगा, I would like to like, I would like to write a letter, मैं एक पत्र लिखना पसंद करूँगा, ठीक। मैं आपको पढ़ाना पसंद करूँगा, क्या हो जाएगा, I would like to teach you, ठीक है ना। मैं अंग्रेजी सीखना पसंद करूँगा, I would like to learn English. देखिएगा कितना आराम से सेंटेंस हो रहा है। आप जितना हो सके इसके जगह आप चेंज करिएगा और उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा, देखिए आसानी से आप क्या कर सकते हैं, बहुत सारे सेंटेंस बना सकते हैं, ठीक। जैसे दूसरा सेंटेंस आइए हम देख लेते हैं मेरे प्यारे। दूसरे सेंटेंस में हम किसका लाइक टू का देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि मुझे पढ़ना पसंद है, जैसे मैंने बोला कि मुझे पढ़ना पसंद है, या तो यही, या तो इसको मैं ऐसे भी कह सकता हूँ कि मैं पढ़ना पसंद करता हूँ, मैं पढ़ना पसंद करता हूँ। बात इसकी आ जाए कि मैं पढ़ना पसंद करता हूँ, तो दोनों का एक ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आई, आई के साथ ये प्रेजेंट का दिख रहा है, तो क्या लगा देंगे, आई लाइक टू रीड कर देंगे। क्या कर देंगे, आई लाइक टू रीड, इतना ही करेंगे। जैसे मैंने कहा मुझे लिखना पसंद है, आई लाइक टू राइट, मुझे भाषण देना पसंद है, I like to speech, okay. तो इसी तरीके जैसे मैंने बोला कि मुझे मोबाइल चलाना पसंद है, I would like to operate mobile, मुझे मोबाइल चलाना पसंद है, I would like to operate mobile. तो ऐसे हम सेंटेंस को फ्रेम करेंगे भाई, बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बट आपको now will have to try for framing of any kinds of sentence related to this words like to and would like to. If you want to, sorry, जैसे कि कहने का मतलब क्या है मेरे प्यारे, कि अगर हमने कहा क्या कि if you want to speak English, यदि आप अंग्रेजी बोलना चाहते हैं, now you have to start your practice, because practice is everything for learning any kinds of thing. किसी प्रकार को सीख सीखने, सीखने के लिए हमें प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, तो इसलिए आपको प्रैक्टिस क्या करना पड़ेगा भाई, करना पड़ेगा। जब आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आप उसमें अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, otherwise you can never improve your English. अन्यथा तो आप कभी भी अपने इंग्लिश को इम्प्रूव नहीं कर सकते हैं। बस यही कारण है कि हमें देखो इंग्लिश कुछ भी नहीं, इट्स अ लैंग्वेज। मैंने कहा बार बार आपको मैं बताता हूँ कि हमने कहा कि आप कितनों बड़ी से बड़ी कितनों भी इंग्लिश स्पीकिंग की किताब खरीद के रख लो, ज़्यादा से ज़्यादा किताब खरीद के रख लो, आपको एक किताब मैंने ला दिया उसे पूरा पढ़ डालो, दो किताब ला दिया उसको पढ़ डालो, इंग्लिश स्पोकन की सारी किताब ला करके रख दो। आप कह दो क्या अंग्रेजी की किताब पढ़ने से मुझे इंग्लिश बोलने आ जाएगी? नहीं भाई, आपको इंग्लिश बोलने कभी नहीं आएगी। आपको अंग्रेजी बोलने आएगी कब? जब आप बोलोगे। जब आप बोलना स्टार्ट करोगे तभी बोलने आएगा, क्योंकि एक लैंग्वेज है, हमें सीखना है ना कि हमें पढ़ना है। तो हमें पढ़ना नहीं भाई, हमें सीखना है। तो सीखना है तो सीधी सी बात है कि हमें बोलना पड़ेगा, हमें एक दूसरे से बात करना है, सीधी सी बात है कि हम उससे बात करना पड़ेगा, तभी तो हम इंग्लिश में अगर उससे बात करें तभी तो हम अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं। आपको इससे अलावा तो आप बताइए। तो यही गाइस, यही चीज़ें हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा क्या करने का, now have to start और प्रैक्टिस। आप अपने प्रैक्टिस को स्टार्ट कीजिए, definitely now you can learn all my dears. Okay, फिर से मिलेंगे अगले पार्ट्स में, बट इस पर आप बहुत सारे सेंटेंस को फ्रेम करना है और बनाना है और इस पर आपको प्रैक्टिस करना है। तो आज के लिए धन्यवाद, फिर से मिलेंगे अगले पार्ट में। Okay guys.